प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
27 जनवरी शुक्रवार। पहला पाठ तिमोथी के नाम संत पौलुस का दूसरा पत्र, अध्याय एक, पद संख्याएँ एक से आठ तक। यह पत्र प्रिय पुत्र तिमोथी के नाम उस पौलुस की ओर से है, जिसे ईश्वर ने इस बात का प्रचार करने के लिए यीशु मसीह का प्रेरित चुना है कि उसे हमें जीवन प्रदान करने की जो प्रतिज्ञा की थी वह यीशु में पूरी हो गई है। पिता परमेश्वर और हमारे प्रभु यीशु मसीह तुम्हें अनुग्रह, दया तथा शांति प्रदान करें। मैं अपने पूर्वजों की तरह शुद्ध अंतःकरण से ईश्वर की सेवा करता हूँ और उसे धन्यवाद देता हुआ निरंतर रात दिन तुम्हें अपनी प्रार्थनाओं में याद करता हूँ। जब मुझे तुम्हारे आंसुओं का स्मरण आता है तो तुमसे फिर मिलने की तीव्र अभिलाषा हो जाती है, जिससे मेरा आनंद परिपूर्ण हो जाए। तब मुझे तुम्हारा निष्कपट विश्वास सहज ही याद आता है। वह विश्वास पहले तुम्हारे नानी लोइस तथा तुम्हारी माता यूनिस में विद्यमान था और मुझे निश्चय है अब तुम में भी विद्यमान है। मैं तुमसे अनुरोध करता हूँ कि तुम ईश्वरीय वरदान की वह ज्वाला प्रज्वलित बनाए रखो जो मेरे हाथों के आरोपण से तुम में विद्यमान है। ईश्वर ने हमें भीरुता का नहीं बल्कि समर्थ, प्रेम तथा आत्मसंयम का मनोभाव प्रदान किया है।
तुम ना तो हमारे प्रभु का साक्ष्य देने में लजाओ और ना मुझसे, जो उसके लिए बंदी हूँ, बल्कि ईश्वर के समर्थ पर भरोसा रखकर तुम मेरे साथ सुसमाचार के लिए कष्ट सहते जाओ। यह प्रभु की वाणी है।
संत लूकस के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय 10 वाक्य 1 से 9 तक। इसके बाद प्रभु ने अन्य बहत्तर शिष्य नियुक्त किए और जिस जिस नगर और गांव में वे स्वयं जाने वाले थे वहां दो दो करके उन्हें अपने आगे भेजा। उन्होंने उनसे कहा, फसल तो बहुत है परंतु मजदूर थोड़े हैं, इसलिए फसल के स्वामी से विनती करो कि वह अपनी फसल काटने के लिए मजदूरों को भेजे। जाओ, मैं तुम्हें भेड़ियों के बीच भेड़ों की तरह भेजता हूँ। तुम न थैली न झोली और न जूते ले जाओ और रास्ते में किसी को नमस्कार मत करो। जिस घर में प्रवेश करते हो सबसे पहले यह कहो, इस घर को शांति। यदि वहां कोई शांति के योग्य होगा तो उस पर तुम्हारी शांति ठहरेगी, नहीं तो वह तुम्हारे पास लौट आएगी। उसी घर में ठहरे रहो और उनके पास जो हो वही खाओ पियो, क्योंकि मजदूर को मजदूरी का अधिकार है। घर पर घर बदलते ना रहो। जिस नगर में प्रवेश करते हो और लोग तुम्हारा स्वागत करते हैं तो जो कुछ तुम्हें परोसा जाए वही खा लो। वहां के रोगियों को चंगा करो और उनसे कहो, ईश्वर का राज्य तुम्हारे निकट आ गया है। यह प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज हम दो महत्वपूर्ण संतों का पर्व मनाते हैं और वे हैं संत तिमोथी और संत तीतुस। नए विधान में आपने पढ़ा है कि संत पौलुस तिमोथी और तीतुस के नाम पत्र लिखते हैं। ये दोनों संत पौलुस के सहयोगी थे, सहयात्री थे और एक तरह से आध्यात्मिक पुत्र थे। तिमोथी का जन्म लुस्त्रा में हुआ। उनकी माँ यहूदी थी लेकिन पिता गैर यहूदी थे, यूनानी थे। कहा जाता है कि जब पहली बार संत पौलुस लुस्त्रा गए थे सुसमाचार की घोषणा करने के लिए, उस समय तिमोथी शायद 10-15 साल की उम्र के थे और उस समय उन्होंने यीशु को स्वीकार किया और यीशु पर विश्वास करते हुए बपतिस्मा ग्रहण किया।
संत पौलुस तिमोथी को अपना पुत्र कहते हैं और इसीलिए तेरह साल तक लगातार संत पौलुस के साथ सुसमाचार की घोषणा की यात्रा में तिमोथी लगे रहे और उसके बाद अंत में वे एफेसुस के धर्माध्यक्ष के रूप में मरे। उनकी मृत्यु के बारे में हमें ज़्यादा जानकारी नहीं है। दूसरा संत है संत तितुस। मैंने कहा संत तितुस भी संत पौलुस के सहयोगी थे। वे अंताकिया के रहने वाले थे। वे एक गैर यहूदी के रूप में जन्म लिए और यरूशलेम जाकर वहां पर यीशु के चमत्कारों के बारे में साक्ष्य लेने के लिए गए थे और वहां पर यीशु के बेहतर शिष्यों में एक हुए, ऐसा कहा जाता है। वे संत पौलुस के साथ लगातार सुसमाचार की घोषणा की यात्रा में लगे रहे और माना जाता है कि संत पौलुस के सचिव थे और संत पौलुस को भाषाओं के अनुवाद में प्र-, प-, मदद देते थे। ये दोनों संत संत पौलुस के हृदय के टुकड़े थे, हृदय के करीब थे, सुसमाचारीय यात्राओं में उनको साथ देने वाले थे। आज का पहला पाठ तिमोथी के नाम संत पौलुस के दूसरे पत्र से लिया गया था। कई बातें यहाँ पर हमारे मन और हृदय को स्पर्श करने वाली हैं। कुछ बातों पर हम मनन करेंगे। पहली बात यह है कि पौलुस ने जिन लोगों को सुसमाचार सुनाया था, यीशु के करीब लाया था, उन लोगों के साथ पौलुस का रिश्ता एक बहुत गहरा और प्रेममय रिश्ता था, वात्सल्यपूर्ण रिश्ता था। आज के पाठ में आपने सुना कि पौलुस तिमोथी को अपना पुत्र कहते हैं। वास्तव में पौलुस लोगों के आध्यात्मिक पिता बने, एक वात्सल्यपूर्ण प्रेम। ये हम सब के लिए, विशेष करके सुसमाचार के सेवक सेविकाओं के लिए सुंदर आदर्श है। दूसरी बात जो हमारे हृदय को स्पर्श करती है वो बात यह है, पौलुस कहते हैं कि मैं अपने पूर्वजों की तरह शुद्ध अंतःकरण से ईश्वर की सेवा करता हूं। पौलुस कहते हैं कि मैं शुद्ध अंतःकरण से ईश्वर की सेवा करता हूं, यानी निष्कपट हृदय से ईश्वर की सेवा करता हूं, व्यक्तिगत लाभ के लिए नहीं, धन के लिए, नाम के लिए, पद के लिए, यश के लिए नहीं, बल्कि शुद्ध हृदय से प्रभु की सेवा करता हूं। हम सेवक सेविकाओं के लिए यह भी एक सुंदर उदाहरण है। आगे संत पौलुस कहते हैं तिमोथी से कि तुम्हारे अंदर एक निष्कपट विश्वास है, मैं जानता हूं। निष्कपट विश्वास, ये निष्कपट विश्वास क्या होता है? निस्वार्थ विश्वास।
बहुत सारे लोगों के अंदर विश्वास है, लेकिन वह स्वार्थपूर्ण विश्वास है। लोग ईश्वर के पास जाते हैं, प्रभु के पास जाते हैं, sadhana ओं में जाते हैं, आध्यात्मिक कार्यों में जाते हैं, कुछ पाने के लिए, वो स्वार्थपूर्ण विश्वास है, पूर्ण समर्पण के साथ विश्वास नहीं है। तिमोथी के बारे में संत पौलुस कहते हैं, मैं जानता हूं कि तुम्हारे अंदर निष्कपट विश्वास है। आगे संत पौलुस तिमोथी से कहते हैं कि तुम्हारे ऊपर जब हम लोगों ने हाथ रखा और प्रार्थना की, उस समय पवित्र आत्मा से जो आग तुम्हें प्राप्त हुई, उस आग को बनाए रखना, यानी जो पवित्र आत्मा का अभिषेक तुम्हें प्रारंभ में मिला है, उस अभिषेक को बनाए रखना। पौलुस तिमोथी को याद दिलाते हैं कि तुम्हें पवित्र आत्मा मिला है, अभिषेक मिला है, वह डर का आत्मा नहीं है, बल्कि धैर्य का आत्मा है, सामर्थ्य का आत्मा है। इसलिए आगे संत पौलुस कहते हैं, बिना संकोच किए, बिना लज्जा के सुसमाचार की घोषणा में लगे रहो। पौलुस तिमोथी को याद दिलाते हैं कि जो पवित्र आत्मा का अभिषेक तुम्हें मिला है, उस सामर्थ्य को बनाए रखते हुए सुसमाचार की घोषणा में लगे रहो। लज्जा नहीं करना चाहिए, यीशु के नाम के कारण लज्जा नहीं होनी चाहिए। सुसमाचार को निसंकोच सुनाओ। और आज का सुसमाचार लूकास के सुसमाचार के अध्याय 10 से लिया गया था। 72 शिष्यों के प्रेषण के बारे में आज आपने सुना, वचन में आपने सुना। इसके बाद प्रभु ने अन्य 72 शिष्य नियुक्त किए और जिस जिस नगर और गांव में वे स्वयं जाने वाले थे, वहां दो दो करके उन्हें आगे भेजा। कई बातें मनन के लिए योग्य हैं। सबसे पहली बात, प्रभु 72 शिष्यों को भेजते हैं, सुसमाचार की घोषणा के लिए भेजते हैं। जब भेजते हैं तो अकेले अकेले नहीं भेजते हैं, बल्कि दो दो करके भेजते हैं। ये प्रभु की शैली थी, दो दो करके भेजते हैं। हम लोग युवाओं को सुसमाचार की घोषणा के लिए तैयार करते थे, भेजते थे, तो हम लोग दो दो करके भेजते थे। क्यों? एक व्यक्ति बोलेगा तो दूसरा व्यक्ति प्रार्थना करेगा। आगे लिखा हुआ है, जिस नगर और गांव में यीशु स्वयं जाने वाले थे वहां पर उनको भेजा। यानी सुसमाचार की घोषणा करने वाला यीशु के लिए मार्ग तैयार करता है। हम सुसमाचार के सेवक सेविका होते हुए यीशु के लिए मार्ग तैयार कर रहे हैं ताकि यीशु वहां पहुंच सके, यीशु उस व्यक्ति के जीवन में जा सके। प्रभु ने उनसे कहा, बड़े दर्द भरे दिल से क्या कहा, फसल तो बहुत है परंतु मजदूर थोड़े हैं, इसलिए फसल के स्वामी से विनती करो कि वह अपनी फसल काटने के लिए मजदूरों को भेजें।
उस समय भी ये सच्चाई थी, आज भी मेरा अनुभव है, ये सच्चाई है। प्रभु ने शिष्यों से कहा, फसल तो बहुत है, संसार के बहुत सारे लोग मुक्ति चाहते हैं, उद्धार चाहते हैं, लोग जीवन ढूंढ रहे हैं, सत्य ढूंढ रहे हैं, मार्ग ढूंढ रहे हैं, लेकिन उनको मार्ग दिखाने वाले मजदूरों की कमी है। शब्द का ख्याल करना, मजदूर। मजदूर क्या करता है? काम करता है, पसीना बहाता है, खेत में जाता है, परिस्थितियों में उतर जाता है। प्रभु कहते हैं ऐसे मजदूरों की कमी है, प्रार्थना करो ईश्वर से कि वो मजदूरों को भेजें। आज भी मेरा ये अनुभव है, आज भी लोग दुखी हैं, पीड़ित हैं, निराश हैं, उदास हैं। सांत्वना देने वाले, मुक्ति और उद्धार देने वालों की आवश्यकता है, उसके लिए कठोर परिश्रम करने वालों की आवश्यकता है। प्रभु कहते हैं उसके लिए मालिक से प्रार्थना करो, स्वामी से प्रार्थना करो। हमारी शैली कैसी होनी चाहिए सुसमाचार की घोषणा में? प्रभु कहते हैं जाओ, मैं तुम्हें भेड़ियों के बीच भेड़ों की तरह भेजता हूं। कैसे भेजता हूं? भेड़ियों के बीच भेड़ों की तरह भेजता हूं, यानी तुम भेड़ हो और भेड़ियों के बीच भेज रहा हूं। भेड़िया क्या करेंगे? भेड़ों को देखते ही टूट पड़ेंगे, खा जाएंगे। यानी तुम्हें नम्रतापूर्वक सुसमाचार की घोषणा में लग जाना चाहिए। तुम्हारी शैली नम्रतापूर्ण हो, तुम्हारी शैली नम्रतापूर्ण हो। हमारी शैली नम्रतापूर्ण होनी चाहिए, क्योंकि हमारे प्रभु सुसमाचार की घोषणा के लिए क्रूस पर अपने आप को अर्पित करने वाले प्रभु हैं। इसीलिए हमारी भी शैली नम्रतापूर्ण होनी चाहिए। आगे प्रभु उनको समझाते हैं, ज्यादा सामान नहीं ले जाना, खाली हाथ जाना। ज्यादा सामान नहीं ले जाना, बल्कि खाली हाथ जाना, बल्कि भरे हृदय के साथ जाना, भरी आत्मा के साथ जाना, भरे हाथ के साथ नहीं, भरी आत्मा के साथ जाना, भरे हृदय के साथ जाना। और प्रभु कहते हैं जिस घर में तुम प्रवेश करोगे यह कहोगे इस घर को शांति। प्रभु यीशु के हर शिष्य, हर सुसमाचार के वाहक और वाहिका का संदेश शांति है। हम अशांति के सेवक सेविकाएं नहीं हैं, शांति का संदेश सुनाने वाले हैं। हर किसी शिष्य का यही संदेश है, जहां भी हम जाएं शांति। आगे प्रभु कहते हैं लोग तुम्हें जो दें उसको खाना, तुम्हारी पसंद के अनुसार नहीं। जिस संस्कृति में, जिस परिवेश में तुम जाते हो वहां पे लोग जो खाते हैं उसको खाओ।
उस परिवेश में ढल जाओ, उनकी संस्कृति को अपनाओ, उनके खान पान को अपनाओ, वे जो दें उसको खाओ। और क्या काम है? काम प्रभु स्पष्ट बताते हैं। काम क्या है? वहाँ के रोगियों को चंगा करो और उनसे कहो ईश्वर का राज्य तुम्हारे निकट आ गया है। रोगियों को चंगा करना, रोगियों को ईश्वर की सांत्वना देना, रोगियों को ईश्वर के राज्य के योग्य बनाना, उदास निराश परेशान लोगों को जो ईश्वर को कोसते हुए जीते हैं उनको स्वतंत्र करना, आजाद करना, चंगा करना और उनसे ये कहना ईश्वर का राज्य निकट आ गया है। ईश्वर का राज्य कौन है उस समय? यीशु ही है। ईश्वर का राज्य निकट आ गया है। लोगों को यीशु के लिए तैयार करना, उन रोगियों को चंगा करते हुए प्रभु की करुणा का एहसास कराना, प्रभु के सामर्थ्य का एहसास कराना और ये घोषित करना कि ईश्वर का राज्य निकट आ गया है, उसमें प्रवेश करो। मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज हम दो सुसमाचार के वाहकों का पर्व मनाते हैं और आज का सुसमाचार भी सुसमाचार के वाहकों को संबोधित करते हुए है। हर विश्वासी, हर मसीही सुसमाचार का वाहक है, वाहिका है। जिसने भी सुसमाचार पाया है वह चुप नहीं रह सकता है। प्रेरित चरित अध्याय 4 वाक्य 20 में पेतरुस कहते हैं, हमने जो देखा और सुना है उसके विषय में ना कहना हमारे लिए असंभव है। हर विश्वासी, हर मसीही जिसने सुसमाचार सुना है उसकी जिम्मेदारी है उसको बांटना, उसको सुनाना। आइए हम प्रार्थना करें। प्रभु धन्यवाद देते हैं आज के इस सुंदर दिन के लिए, इन दोनों महान संतों के लिए, संत पौलुस के सहयोगियों के लिए, उस महान सुसमाचार के उद्घोषक के सहयोगियों के लिए प्रार्थना करते हैं। हमें भी तेरे सुसमाचार को ग्रहण करने, उसको गहराई से ग्रहण करने, उस पर मनन करने और उस सुसमाचार को लोगों तक पहुंचाने की कृपा दीजिए। हे प्रभु यीशु, जिन व-, जो भाई बहन इस वचनों, इन वचनों को सुन रहे हैं, उन पर दया कर, उन्हें स्पर्श कर। आज का संपूर्ण दिन उनके लिए कृपा का दिन बने, आशीष का दिन बने। हमारी प्रार्थना को स्वीकार कर, ग्रहण कर। आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।